हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Vivek this side from FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं Income Tax अगर आपको सीखना है वो भी बिल्कुल ही फ्री में, तो कहां से आप सीख सकते हैं, कहां से आपको बेस्ट नॉलेज मिलेगी। देखिए, गूगल पे आप सर्च मत कीजिए, गूगल पे बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहां पर आपको पुराना डेटा मिलेगा। चार साल, देखिए हर साल फाइनेंस एक्ट आता है, Income Tax के अंदर हर साल इतने ज़्यादा बदलाव होते हैं कि अगर आप गूगल की इंफॉर्मेशन के बेसिस पर अपना काम करेंगे तो आप गलती कर रहे हो और बहुत बड़ा ब्लंडर कर रहे हो। आपको चाहिए कोई ऐसा सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जहां से आपको एक्यूरेट इंफॉर्मेशन मिले, और इसी से रिलेटेड मैं आपको आज बताने वाला हूं वो कौन सा सोर्स है। मेरे से बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर कोई ऐसी बुक बता दीजिए, कोई आ, ऐसे नोट्स बता नोट्स दे दीजिए जहां से मैं Income Tax पूरा का पूरा डिटेल में सीख सकूं। अभी रिसेंटली Income Tax की जो वेबसाइट है, Income Tax डिपार्टमेंट की वेबसाइट, e Filing वाली नहीं, जो Income Tax डिपार्टमेंट की वेबसाइट है, उसमें बहुत ही बड़े बड़े चेंजेस हुए हैं और उसके बाद यहाँ से सीखना, पढ़ना, समझना काफ़ी ज़्यादा इजी हो गया है। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कैसे आपको इस वेबसाइट से अपने काम की इंफॉर्मेशन को एक्सट्रैक्ट करना है। देखिए, सबसे पहला सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो होता है किसी भी लॉ को, Income Tax एक एक्ट है, किसी भी एक्ट को समझने के लिए बेयर एक्ट होता है एक प्रोफेशनल के लिए। अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो आपको बेयर एक्ट ज़रूर पता होना चाहिए। जो भी आप स्टडी करें वो बेयर एक्ट के बेसिस पे होनी चाहिए, एंड then case laws जो है वो उसको सपोर्ट करते हैं, notifications उसको सपोर्ट करती हैं। तो स्टडी का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए कि कोई भी चीज़ आपको कैसे पढ़नी है। लेकिन जो एक बिगिनर होता है, काफ़ी बार ऐसा भी देखा गया, जैसे मैं अगर आपको अभी ये प्रोविज़न समझाऊं, आपको शायद ये प्रोविज़न में काफ़ी सारी ऐसी टेक्निकल टर्म्स आए जो आप यहाँ से बेयर एक्ट से ना समझ पाएँ। अगर आपको इजी लैंग्वेज में, सिंपल लैंग्वेज में समझना है डिटेल में, तो आप चेक कर सकते हैं FinTaxpro का practical course in GST, ITR and TDS. ये पेड कोर्स है, ये फ्री कोर्स नहीं है, because यहाँ पर बहुत मेहनत करते हैं हम। 200 घंटे से ज़्यादा की वीडियो आपको यहाँ दी हुई है और अभी जन्माष्टमी आ रहा है सेवन सितंबर को, तो सेवन सितंबर तक चल रहा है FinTaxpro के सभी कोर्सेज पर फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट। सो अगर आप पे करके, बहुत ही नॉमिनल सी फीस है, अगर आप कंटेंट देखेंगे 200 घंटे से ज़्यादा का डिटेल और अपडेटेड कंटेंट है, जहाँ पे आपको GST, ITR और TDS तीनों चीज़ें डिटेल में सीखने के लिए मिलती हैं। अगर आप पे कर सकते हैं डेफिनेटली आप हमारी वेबसाइट पे जाइए और टेन परसेंट का जो कूपन कोड है वो है डे, डी ए वाई, उसको लगा के ज़रूर चेक कीजिए, आपको बेनिफिट मिलेगा यहाँ से। आप उन चीज़ों को बहुत ही ईजी लैंग्वेज में, मेरी बहुत ही ईजी लैंग्वेज में मैंने सारे provisions, सारी प्रैक्टिकल वर्किंग कॉम्पिटिशन्स यहाँ पर समझाई हैं। अगर आप फ्री में सीखना चाहते हो या आप एक प्रोफेशनल हो और आपको चाहिए कि बेयर एक्ट ही पढ़ना है मुझको, उसके लिए Income Tax ने जो है अपनी वेबसाइट पे बहुत बड़े बड़े चेंजेस किए हैं।
जैसे कि पहले हम यहाँ से इनकम टैक्स एक्ट पढ़ते थे, मैं आपको इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो, ये वेबसाइट है, पहले मैं आपको इनकम टैक्स की वेबसाइट दिखा देता हूँ। तो ये अभी वेबसाइट है जो कि रिसेंटली चेंज हुई है। यहाँ पे आप देखेंगे काफ़ी सारे चेंजेस आपको मिलेंगे। आपको यहाँ पर नीचे अपकमिंग ड्यू डेट्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा। सेवन सितंबर को TDS और टीसीएस की पेमेंट आ रही है, फोर्टीन को TDS का सर्टिफिकेट फॉर्म सिक्सटीन ई आपको जनरेट करना है, सिक्सटीन डी आपको फोर्टीन को जनरेट करना है। आगे जाएंगे तो पूरी टाइमलाइन आपके पास आती रहेगी। फोर्टीन को sixteen C, sixteen B, form three double E आपको फिफ्टीन सितंबर को जनरेट करना है। टाइमलाइन आ गई, बेसिक्स ऑफ इनकम टैक्स आ गए, जो ग्लोसरीज हैं वो आपको मिल जाएंगी। इंटरनेशनल Taxation के बारे में पढ़ना चाहते हैं, tax treaties, tax comparison, TP जो है, और उन सब चीज़ों के बारे में आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। टैक्स पेयर की सर्विसेज यहाँ पर आ जाएंगी, इंपॉर्टेंट लिंक्स आपके आ जाएंगे। अगर आपको सीखना है तो यहाँ पे आप जो है टैक्स लॉज एंड रूल्स में जाकर के आप देखेंगे आपको पूरा एक्ट मिल जाएगा, रूल्स मिल जाएंगे, सर्कुलर्स मिल जाएगा, बजट एंड फाइनेंस एक्ट्स मिल जाएंगे, फॉर्म्स हैं वो मिल जाएंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब आपको बताता हूँ, पहले हम जो बेयर एक्ट पढ़ते थे, मैं कोई भी किसी भी ऑथर की बुक को रेफर नहीं करता हूँ, मैं पहले ही बताऊँ, मेरी जो पूरी रिसर्च होती है that is based on Bare Act और उसका एनालिसिस मैं खुद ही करता हूँ। सो, ये आपके सामने बेयर एक्ट है, यहाँ पे इस, आप जाते हैं आपका एक्ट आ जाएगा। इंपॉर्टेंट चीज आती है as amended by finance act, कौन से फाइनेंस एक्ट से वो अमेंड हुआ है, बिकॉज मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था हर साल हमारा यूनियन बजट आता है जिसके अंदर डायरेक्ट Taxation में स्पेशली इनकम टैक्स के अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस होते हैं, बहुत ज़्यादा अमेंडमेंट्स आती हैं। सो आपको ये पता होना चाहिए कि आप कौन से ईयर के लिए वो प्रोविज़न पढ़ रहे हो। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे समझना कि वो जो फाइनेंस एक्ट आप पढ़ रहे हो वो कौन से फाइनेंस बिल से अमेंडेड है। तो फाइनेंस एक्ट 23 अगर हम करेंगे दैट मीन्स, uh, जो फाइनेंस एक्ट 23 की updates हैं वो उसके अंदर कवर रहेंगी। ना यहाँ पे एक चैलेंज और आता है जो कि अभी तक मुझको आता था, जैसे मुझको दो सेक्शन के बीच में कंपैरिजन करना होता है तो मेरे पास सारे इक्विपमेंट है, बड़ी स्क्रीन है, तो मैं डिवाइड कर लेता हूँ स्क्रीन को, आधी स्क्रीन को ऐसे करता हूँ, फिर आधी स्क्रीन को यहाँ लेके आता हूँ, फिर दोनों में कंपैरिजन करता हूँ। लेकिन ये कंपैरिजन अब आप अपने लैपटॉप में छोटी स्क्रीन में भी कर सकते हो, वो फैसिलिटी आपको यहाँ प्रोवाइड कर दी है, उसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। देखो एक 44 एडी का, 44 एडी हमारा सेक्शन है, फाइनेंस एक्ट 23 में इसके अंदर अपडेट हुआ है। तो पहले तो अपडेटेड सेक्शन पढ़ते हैं, जो फाइनेंस एक्ट 23 से अपडेटेड सेक्शन है वो क्या है। यहाँ पे हम सर्च पे क्लिक करेंगे, 44 एडी आएगा, प्रिजम्पटिव Taxation का एक सिंपल सा सेक्शन होता है, इस पे क्लिक करेंगे ये पूरा प्रोविजन आ जाएगा। पहले भी इसी तरीके से आता था, अभी भी इसी तरीके से आएगा। एक नया ऑप्शन यहाँ पर ऐड हुआ है, यहाँ पर आप देखेंगे कंपेयर एक्ट या सेक्शन, ये आपको दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपके पास दो स्क्रीन आ जाएंगी। पहले जो ये काम हमको विंडो स्प्लिट करके करना होता था, अब वो काम आपके ब्राउजर में हो जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है। छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो अगर आप स्टडी करते हैं तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा ये चीज़।
नो, मुझको कंपेयर करना है कि 44 एडी में फाइनेंस एक्ट 23 से पहले क्या था और अब उसके अंदर क्या चेंजेस आए, मैं ये चीज़ स्टडी करना चाहता हूँ। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जो ईयर सेलेक्ट होगा फाइनेंस एक्ट का वो 22 सेलेक्ट होगा और उसके बाद सेलेक्ट सेक्शन आपको करना है, तो यहाँ से आप सर्च कर लीजिए सेक्शन नंबर 44 ए डी जो कि हम पढ़ रहे हैं। This is section 44 A D. यहाँ पे व्यू आप क्लिक करेंगे, दोनों प्रोविजन साइड बाय साइड आ गए जिनको आप वन बाय वन कंपैरिजन कर सकते हैं कि दोनों जगह पे क्या-क्या चेंजेस हुए हैं। जैसे कि मैं आपको ब्रीफली बता देता हूँ क्या चेंजेस हुए हैं। यहाँ पर जो चेंज आया है वो लिमिट के अंदर चेंज आया है। जो आपकी लिमिट होती थी 2 करोड़ रुपी, उसको इंक्रीज करके 3 करोड़ कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए, following provision shall be inserted after sub clause two, sub clause two of clause B of explanation to section number 44 A D. तो इसकी एक्सप्लेनेशन का, इसकी एक्सप्लेनेशन का जो क्लॉज नंबर बी है, एलिजिबल बिजनेस, एलिजिबल बिजनेस, यहाँ पर जो है, एक प्रोविजन यहाँ पर ऐड कर दिया गया है कि provided that where the amount of aggregate turnover of amount received during the previous year in cash does not exceed 5% of the, uh, total turnover or gross receipt, this sub clause shall have effect if the word 2 crore, the word 3 crore rupee had been substituted. इसका मतलब क्या हुआ कि, uh, प्रिजम्पटिव Taxation में आप कब जा सकते हो, जब आपकी टर्नओवर 2 करोड़ तक है। लेकिन अगर आप, आ, की जो कैश में रिसीट है वो अप टू 5% तक है, इन that scenario, यहाँ पर रिसीट की बात की जा रही है, हाँ रिसीव की बात की जा रही है, तो इन that scenario वो 2 करोड़ की लिमिट इंक्रीज होकर के 3 करोड़ होने वाली है। बट ये अमेंडमेंट आई है फाइनेंस एक्ट 23 के अकॉर्डिंग, because जो मैंने ये वाला है ये मेरा फाइनेंस एक्ट 23 से अपडेटेड है। अगर आप लास्ट ईयर तक देखेंगे तो लास्ट ईयर तक ऐसी कोई अपडेट नहीं थी हमारे पास। तो ये जो updates को समझना, एनालाइज करना, कंपैरिजन करना काफ़ी ईजी हो जाता है इस वाले फॉर्मेट के अंदर। आप easily one by one section को, provisions को, सब सेक्शन को गो थ्रू कर सकते हैं और समझ सकते हैं चीज़ों को बहुत ही ईजिली। मुझे काफ़ी अच्छा ऑप्शन लगा Income Tax के अंदर, तो मैंने आपको ये समझाया। और इसके साथ अगर आप सेक्शन वाइज स्टडी करना चाहते हैं तो सेक्शन वाइज स्टडी करने के लिए भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप income tax laws and rules में जाइए, सेक्शन वाइज कंटेंट देखिए और यहाँ पे आपको सेक्शन वाइज सारी डिटेल मिल जाएगी। देखिए Income Tax एक कॉम्प्लेक्स एक्ट है, बहुत सारी टेक्निकल लैंग्वेज इसके अंदर भर भर के पड़ी हुई है। सो, uh, इस कोर्स में जो मैंने समझाया है बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझाया है। फिर भी अगर आप सेक्शन वाइज स्टडी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ से सेक्शन वाइज स्टडी कर सकते हैं। जैसे सेक्शन 2 में आपकी डेफिनेशंस यहाँ पर सारी दी होती हैं, तो जो जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं यहाँ पर आपको अपडेटेड डेफिनेशंस मिलेंगी, वो यहाँ से आप जो है सर्च कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। 44 ए बी आप पढ़ना चाहते हैं, सेक्शन 16 पढ़ना चाहते हैं जो सैलरी का चार्जिंग सेक्शन होता है वो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। तो जो भी सेक्शन आप पढ़ना चाहते हो अपडेटेड चीज़ आपको यहाँ मिल जाएगी एंड यहाँ से डायरेक्टली आप उसको रीड कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, बेयर एक्ट जब आप पढ़ते हो तो आपको ध्यान रखना चाहिए। यहाँ पे हो सकता है बेयर एक्ट में काफ़ी बार क्लैरिटी नहीं होती, एनालिसिस नहीं होता, जो लॉ के अंदर होता है उसको एज इट इज़ ही यहाँ पर रखा जाता है एंड इसीलिए इसको बेयर एक्ट बोल दिया जाता है। इसका एनालिसिस है और साथ में केस स्टडीज़ हैं, केस लॉज हैं, वो सारी चीज़ें, notifications हैं, सर्कुलर्स हैं, फाइनेंस बिल है, ये सारी चीज़ें आपको साथ में इसके पढ़नी पड़ती हैं जिससे कि आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव और कंप्लीट नॉलेज मिल सके। Income tax का मैंने आपको बता दिया, आपको अगर फ्री में ये सारी चीज़ें स्टडी करनी है तो आप डेफिनेटली चेक कर सकते हो। ऑफिशियल सोर्स है Income Tax की वेबसाइट जो कि अभी रिसेंटली अपडेट हुई है, यहाँ पे जाके पढ़ लीजिएगा। अगर आपको पसंद आया हो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे चैनल FinTaxpro पर आती रहती हैं। Thank you so much for joining today session और एडवांस में आप सभी को जन्माष्टमी की ढेरों शुभकामनाएं। मेरा बर्थडे भी है उस दिन एंड हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.